तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ढाबे और रेस्टोरेंट से भी ज्यादा बढ़िया मेरी बड़ी फेवरेट और खास रेसिपी मटर पनीर की। यकीन मानिए, एक बार आप मेरे तरीके से मटर पनीर बनाकर देखिएगा, इतनी टेस्टी मटर पनीर बनेगी कि जो खाएगा वो तारीफ तो करेगा ही, आपसे रेसिपी लिखवा के लेकर जाएगा। और फिर मटर का सीजन है तो मटर पनीर बनाना तो बिल्कुल बनता है। कुछ ऐसी खास सीक्रेट आपके साथ शेयर करूंगी जिससे आपकी मटर पनीर रेस्टोरेंट और ढाबे से कहीं ज्यादा बढ़िया बनेगी। साथ ही साथ ना कोई काजू, ना कोई क्रीम और ना ज्यादा खर्चा, कम सामान से, सिंपल घर में रखे सामान से आप मिनटों में तैयार करेंगे। फिर जब घर में ही बनेगी इतनी बढ़िया मटर पनीर तो कभी आप ढाबे रेस्टोरेंट का नाम भी नहीं लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पारुल, CookwithParul में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बहुत ही स्वादिष्ट मटर पनीर बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे 250 ग्राम पनीर। स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ, पूरा वीडियो वॉच कीजिएगा, बिल्कुल ऐसे ही बनाइएगा, पहली बार में ही परफेक्ट बनेगी, स्वाद ऐसा कि सब उंगलियां चाट जाए। तो यहाँ पर मैंने पनीर को बिल्कुल इस तरह स्मॉल क्यूब्स में कट कर लिया है। तो देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। सबसे पहले आप गैस पर एक पैन चढ़ाइए और पैन में हम डालेंगे दो बड़े चम्मच ऑयल और एक बड़ा चम्मच डालेंगे घी। यकीन मानिए जो कॉम्बिनेशन मैंने लिया है ये ऑयल और घी का, इससे आपकी मटर पनीर की सब्जी में स्वाद बहुत आएगा, साथ ही साथ बहुत ही creamy टेक्सचर भी रहेगा। घी डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, लेकिन जैसे मैं बता रही हूँ आप ऐसे बनाकर देखिएगा, आपकी जो मटर पनीर की सब्जी है उसमें टेस्ट बहुत ज्यादा आएगा। अब पनीर को डायरेक्ट ऐसे ही नहीं डालेंगे मटर पनीर में, तो पनीर को बस थोड़ा सा हम शैलो फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर हल्का सा गोल्डन होने तक फ्राई करें। इस तरह मटर पनीर में टेस्ट बहुत अच्छा आता है, पनीर घुलेगा भी नहीं, साथ ही साथ उसके ऊपर एक लेयरिंग, एक क्रस्ट बन जाएगा जिससे खाने में भी बढ़िया लगेगा पनीर। और ये देखिए बस हल्का गोल्डन, आप देख सकते हैं बहुत ही लाइट, इससे ज्यादा बिल्कुल इसको ब्राउन नहीं करेंगे और सारे पनीर के क्यूब्स को निकाल लेंगे। अब यहाँ आती है हलवाई वाली ट्रिक। आप लीजिए एक बोल में हल्का सा गर्म पानी, हल्का मतलब गुनगुना पानी बोलते हैं ना ऐसे, और इसमें जो भी हमने पनीर फ्राई किए हैं ना, सारे फ्राइड पनीर हम इसमें डाल देंगे। ऐसा इसलिए किया जाता है जिससे कि जो पनीर है वो मतलब खिंचा खिंचा रबड़ी ना हो, उसमें बढ़िया सॉफ्टनेस रहे, खाते वक्त मटर पनीर में उसका टेक्सचर बढ़िया लगे। तो इसको इसी तरह रहने देंगे। देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। अब उसी पैन में जो हमारा अभी ऑयल बच गया है ना, बस आप फ्लेम को हाई कीजिए और हाई फ्लेम पर यहां मैं इसमें डाल रही हूं तीन मीडियम साइज की प्याज, जिनको मैंने रफली बस ऐसे ही चॉप कर लिया है। प्याज को हाई फ्लेम पर फटाफट से हल्का सा सुनहरा करेंगे, बस इतनी कि हल्की ट्रांसलूसेंट हो जाए, गुलाबी बना जाए, बस सिर्फ दो से तीन मिनट।
और ये देखिए प्याज हमारी हल्की सुनहरी सी हो गई है। तो बस इस स्टेज पर अब मैं इसमें डाल रही हूँ लगभग डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा। यहाँ पर मैंने लिए हैं 10-12 कली लहसुन की, थोड़ी छोटी थी तो मैंने ज्यादा ले ली है, आप 6-7 भी ले सकते हैं। साथ ही ये मैंने ली है लगभग तीन हरी मिर्च जिन्हें मैंने रफली कट कर लिया है। हरी मिर्च कम या ज्यादा आप अपने स्वाद के अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इन सभी चीजों को भी फ्राई कर लेंगे। बस एक मिनट हल्का सा फ्राई करने के बाद इसी में हम डालेंगे टमाटर। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं तीन बड़े साइज के टमाटर, बिल्कुल लाल वाले। बहुत ही जरूरी पॉइंट, लाल टमाटर लीजिएगा, मिठास होती है उसमें। अगर आप दूसरे कोई और टमाटर लेंगे उनमें खट्टापन होता है। लाल टमाटर से ग्रेवी का कलर बढ़िया आएगा, टेस्ट अच्छा रहेगा। तो सारे टमाटर मैंने रफली चॉप कर लिए थे, सबको डाल देंगे और बढ़िया से इसको मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। ये वो तरीका है कि जब आप इसे बनाएंगे ना मटर पनीर, ना तो आपको किसी क्रीम की जरूरत पड़ेगी, ना दही की और ना ही काजू की। एकदम रिच स्मूथ आपकी ग्रेवी तैयार होगी, होटल जैसी, बहुत बढ़िया उसका टेस्ट भी आएगा। यहीं पर थोड़ा सा हम डाल देंगे नमक, जिससे कि टमाटर जल्दी पक जाए। बहुत जरूरी पॉइंट, इस स्टेज पर टमाटर को बढ़िया नरम यानी सॉफ्ट करना जरूरी है, तो आप उसे बढ़िया से फ्राई कर लें। लिड लगाकर दो से तीन मिनट अच्छे से टमाटर को सॉफ्ट होने देंगे, क्योंकि जितने अच्छी तरीके से आप इस मिक्स को बढ़िया पका लेंगे उतनी ही बढ़िया आपकी ग्रेवी ग्राइंड होगी, यानी बाद में हम इसको अच्छे से पीस पाएंगे। तो चलिए चेक कर लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल बढ़िया टमाटर हमारे नरम हो गए हैं, एकदम अच्छे से पक गए हैं और देखिए छिलका भी हट रहा है। ये इस बात की पहचान है कि टमाटर बिल्कुल बढ़िया से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो बस इस स्टेज पर गैस को कर देंगे बंद और इस पूरे मिक्स को ठंडा होने देंगे। और हमारा मिक्स ठंडा हो गया है तो फटाफट से एक लेंगे ग्राइंडिंग जार और ग्राइंडिंग जार में सारे मिक्स को हम डाल देंगे और बिल्कुल बढ़िया से स्मूथ इसको ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर जब इसको आप डालें, थोड़ा सा लीजिए पानी, लगभग तीन चार चम्मच, और बस इस तरह घुमा करके ये पानी भी इसमें डाल दीजिए। इससे बिल्कुल स्मूथ रिच ग्रेवी पेस्ट तैयार हो जाएगा। और ये लीजिए एकदम फाइन हमारा ग्रेवी प्यूरे तैयार हो गया है। लग रहा है जैसे काजू वगैरह डाल के बनाया है, लेकिन आज की इस ग्रेवी में कोई काजू, कोई क्रीम, कोई दही, कुछ भी जरूरत नहीं पड़ेगी। अब आप गैस पर चढ़ाइए एक कढ़ाई और कढ़ाई में हम डालेंगे दो बड़ा चम्मच ऑयल और एक बड़ा चम्मच डालेंगे घी। पारुल वाली ट्रिक, यानी तेल देगा अच्छा ग्रेवी को लुकिंग और घी से आएगा सब्जी में स्वाद। चाहे तो यहाँ पर बटर भी डाल सकते हैं। और तेल के गर्म होते ही फ्लेम को कर दीजिए मीडियम। इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा। साथ ही यहाँ पर जाएंगे कुछ खड़े मसाले। तो यहाँ मैंने लिया है एक तेज पत्ता, दो लौंग, लगभग पाँच छह साबुत काली मिर्च, एक दालचीनी का छोटा टुकड़ा और मैंने यहाँ लिए दो हरी इलायची, एक बड़ी काली इलायची। ये सब चीजें जो सब्जी हम बनाते हैं उसे बहुत ही बढ़िया स्वाद देती है। गरम मसाले की आवश्यकता बहुत ही कम होती है, चाहे तो बिना डाले भी काम चल जाता है। लो फ्लेम पर कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई करेंगे और यहीं पर हम डालेंगे जबरदस्त फ्लेवरफुल मसाले। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, इसकी जगह आप देगी मिर्च भी डाल सकते हैं। साथ ही डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच रेगुलर मिर्च, इससे फिर स्वाद बैलेंस रहेगा। अब इसमें मैं डाल रही हूँ लगभग डेढ़ बड़ा चम्मच के करीब धनिया पाउडर साथ ही आधा छोटी चम्मच ही डाल रही हूँ जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच जाएगी हल्दी, बहुत ज्यादा हल्दी यहाँ बिल्कुल ना डालें। अच्छी तरीके से सारे मसालों को लो फ्लेम पर करेंगे फ्राई, बस सिर्फ कुछ सेकंड। और फ्लेम याद रखिए बिल्कुल लो रखिएगा, वरना आपके मसाले जल सकते हैं। और मसालों के हल्का सा फ्राई होते ही फटाफट यहाँ पर डाल देंगे हमारी टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन वाला जो हमने ग्रेवी पेस्ट तैयार किया ना, सारा यहाँ पर हम डाल देंगे। अच्छे से करेंगे मिक्स, फ्लेम लो मीडियम रखेंगे। और जिस मिक्सी में मैंने इसे पीसा है ना, उसी में थोड़ा सा एक चौथाई कप के करीब मैंने पानी डाला और इस तरह से घुमा करके पानी भी इसी में ऐड कर देंगे। इससे जो हमने मसाले डाले थे और जो ये मिक्स है बढ़िया से पक जाएगा और अच्छे से तेल छूटने लगेगा। रोजमर्रा में जो घर में हम मटर पनीर वगैरह बना लेते हैं उनमें वो बात और वो टेस्ट नहीं आता, लेकिन जब आप इस तरह बनाएंगे मेरी गारंटी है एक गस्सा अगर आप इससे खाएंगे तो आपको खुद डिफरेंस पता चलेगा जनरल बनी हुई मटर पनीर में और ये ढाबे रेस्टोरेंट वाली मटर पनीर में। लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए बढ़िया से पकाएंगे। तो मैं यहाँ लिड लगा दे रही हूँ, जिससे अच्छी तरीके से हमारा मसाले और ग्रेवी मिक्स बिल्कुल बढ़िया से पककर तैयार हो जाए। लिड हटाकर बस थोड़ा सा और इसको आप पकाएं लो फ्लेम पर, इस तरह लगातार चलाते हुए एकदम बढ़िया हमारी ग्रेवी तैयार होगी। अब देखिए यहाँ पर मैंने ली है लगभग डेढ़ कप हरी मटर। आजकल तो मटर का सीजन है तो मैंने फ्रेश ही ली है। यहाँ पर मैंने क्या क्विक ट्रिक लगाई है कि मैंने मटर को पहले ही पानी में उबाल लिया। इससे क्या होगा कि जो हमारी मटर पनीर है उसे बनाने में समय भी बहुत कम लगेगा, ज्यादा देर तक मटर को हमें नहीं पकाना पड़ेगा, जिससे उसका कलर नहीं उड़ेगा, कलर बरकरार रहेगा। आप चाहें तो डायरेक्ट यहाँ पर भी डाल करके थोड़ा पानी डाल करके जब हमने ग्रेवी को पकाया ना तभी आप मटर भी डाल दीजिए, तो इस तरह से तब भी पका सकते हैं। या फिर अगर आप फ्रोजन यूज कर रहे हैं फिर तो ज्यादा टाइम लगता ही नहीं है, इसी स्टेप पर डालें क्योंकि फ्रोजन मटर पहले से ही सॉफ्ट होती है। और साथ ही मैं यहाँ पर डाल रही हूँ पनीर। अब ये देखिए जो पनीर हमने पानी में डाला था आप देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट है, नरम। तो पनीर भी यहीं डाल देंगे, अच्छे से करेंगे मिक्स। और यहाँ पर अब मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा पानी। अगर आप मटर पनीर को चावल के साथ खाने वाले हैं तो थोड़ा सा ज्यादा पानी डालिए। अगर आप रोटी, पूड़ी, पराठा, नान, कुलचा इनके साथ खाएंगे तो इतना कंसिस्टेंसी बहुत है। तो मैं यहाँ डाल रही हूँ लगभग तीन चौथाई कप के करीब पानी, यानी एक कप से थोड़ा कम, इतना पानी बहुत है। थोड़ा सा नमक मैं यहाँ और डाल रही हूँ क्योंकि पहले आपको याद होगा हमने टमाटर को जब पकाया था तब थोड़ा सा नमक डाला था, तो अभी कम बैठेगा इसलिए थोड़ा मैंने और डाला है, तो आप अपने स्वाद अनुसार ही डालें। और इस पर मैं लगा रही हूँ लगभग तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर लिड, जिससे कि मटर और पनीर में भी पूरा ग्रेवी का टेस्ट आ जाए, आपस में सब चीजें मिलजुल जाएं। और ये देखिए, वाओ, परफेक्ट रिच और creamy smooth texture. Friends, recipe अच्छी लग रही हो तो प्लीज अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज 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 नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और रोज देखें मेरे साथ एक से एक अच्छी और आसान रेसिपीज। और ये मैंने ली है दो बड़े चम्मच दूध की मलाई। दूध उबालते हैं ना, उबालने के बाद ठंडा हो जाने के बाद जो ऊपर एक मोटी सी लेयर आ जाती है उसे हम मलाई बोलते हैं। तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि पूरी सब्जी हम बगैर कुछ बाजार के स्पेशल सामान के बनाएं। तो बस इस दूध की मलाई को मैंने बढ़िया से फेंट लिया और इसको यहीं डाल देंगे, इसको और भी ज्यादा रिच बनाने के लिए। अगर आपके पास घर में फ्रेश क्रीम रखी हो तो वो भी यूज कर सकते हैं। साथ ही अब यहाँ पर हम डालेंगे इसको एक मैजिकल फ्लेवर देने के लिए कसूरी मेथी। तो मैं यहाँ डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी इस तरह से मसल करके, इससे फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। साथ ही जाएगा एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला, बहुत ही थोड़ा सा। अच्छे से सभी चीजों को मिक्स करेंगे। बहुत ही बढ़िया दिख रही है ना, इतनी बढ़िया महक आ रही है, एकदम दिल खुश हो जाएगा सबका। और यहाँ पर मैं अपनी स्पेशल मटर पनीर को गार्निश कर रही हूँ थोड़े से अदरक के जूलियन से, स्प्लिटेड हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो बताइए, लग रही है ना एकदम जबरदस्त वाली मटर पनीर। तो फटाफट से करते हैं सर्व। और ये लीजिए हमारी गर्मा गर्म जबरदस्त स्वादिष्ट मटर पनीर है घर में ही तैयार। और ये देखिए इसका कलर, इसका टेक्सचर, स्वाद बहुत ही परफेक्ट आया है। मुंह का स्वाद बदल देगी ऐसी रेसिपी है ये मटर पनीर की। आप देख सकते हैं कि ग्रेवी कितनी रिच बनी है। जब घर पर ही रेस्टोरेंट और ढाबे से भी बढ़िया मटर पनीर ऐसे तैयार करेंगे ना, तो सब उंगलियां चाटेंगे और सब आपकी तारीफ करते करते थकेंगे नहीं। अब चाहे आप इसे पूड़ी, पराठा, नान, रोटी, कुलचा, चावल किसी चीज के साथ भी एंजॉय कीजिए। विंटर की तो ये जबरदस्त स्पेशल रेसिपी है, आप इसे जरूर जरूर बनाएं इससे पहले कि मटर का सीजन खत्म हो जाए। तो बहुत ही शानदार हमारी restaurant style matar paneer है तैयार। तो मुझे तो भाई रुका नहीं जा रहा, मेरी फैमिली के लोग भी वेट कर रहे हैं। तो फटाफट चलिए करते हैं सर्व और करेंगे एंजॉय। आप मुझे अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स में जरूर बताइए कि कब बना रहे हैं आप ये मटर पनीर की सब्जी, वो भी मेरी रेसिपी से। और यदि आप बनाएं तो मुझे जरूर बताएं अपने प्यारे कमेंट्स में कैसी लगी आपको ये आज की स्पेशल मटर पनीर की सब्जी। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा, रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो प्लीज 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 दिल खोलकर वीडियो को लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर करें और हाँ, व्हाट्सएप पर भी अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ जरूर जरूर शेयर करें और आपके अपने चैनल CookwithParul को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching CookwithParul. जय हिंद, जय भारत।